नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel chiniya classes पर। One Time Registration, तो RPSC जल्द शुरू करेगा One Time Registration। तो क्या है OTR प्रणाली और क्या है इसके लाभ, तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें, इस पे अपने पूरी चर्चा करने वाले हैं। अगर वीडियो उपयोगी लगती है तो वीडियो को लाइक अवश्य करें, अधिक से अधिक शेयर करें और यदि आप हमारे YouTube channel chiniya classes पर पहली बार पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी अवश्य दबा दें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी जानकारियां हमारे चैनल के माध्यम से समय समय पर मिलती रहे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। RPSC 2021 One Time Registration जल्द होगा शुरू। तो राजस्थान लोक सेवा आयोग अर्थात RPSC के अध्यक्ष डॉक्टर शिव सिंह राठौड़ ने सूचना प्रौद्योगिकी अनुभाग को One Time Registration OTR कार्य में तेजी लाने के लिए निर्देश दिए हैं। अध्यक्ष राठौड़ के अनुसार पिछले कई सालों से लंबित यह महत्वपूर्ण निर्णय जनवरी महीने के महीने से कार्य रूप में लागू कर दिया जाएगा। इसी क्रम में विभिन्न प्रक्रिया एवं तकनीकी पहलुओं पर IT cell के अधिकारियों से चर्चा की गई है। संभावना है कि सभी परीक्षणों के उपरांत इसे जनवरी माह तक लॉन्च किया जा सकता है। क्या है One Time Registration, तो इस पर अपनी चर्चा करते हैं। One Time Registration के माध्यम से अभ्यर्थी को एक ही बार प्रोफाइल डिटेल देनी होगी। इससे अलग अलग भर्तियों के लिए आवेदन करते समय अभ्यर्थियों को पुनः नाम, योग्यता व अन्य वांछित जानकारियां देने की आवश्यकता नहीं रहेगी। आयोग द्वारा दिए गए यूनिक नंबर को दर्ज कर मात्र अपने जो यूनिक नंबर दर्ज करने के बाद जो आपका आईडी बनेगा उसके द्वारा अभ्यर्थी द्वारा प्रोफाइल में दर्ज विवरण का फॉर्म में स्वतः ही इनरोल हो जाएगा। प्रोफाइल को समय समय पर अद्यतन अर्थात अपडेट करने की सुविधा भी इसके अंतर्गत दी जाएगी। इस संबंध में डॉक्टर राठौड़ के मार्गदर्शन में आयोग के IT अनुभाग द्वारा कार्य किया जा, जा रहा है। तो अगर अपने इसको समझें तो इसमें कहने का मतलब ये हुआ कि इसमें आपको एक बारी एक आईडी क्रिएट करनी होगी, जैसे कि आपकी sso id है उसी प्रकार। तो उसमें आपने जिस भी भर्ती के लिए आपको फॉर्म भरना है तो उसमें बार बार आपको कोई भी फोटो, कोई भी सिग्नेचर या जितने भी डॉक्यूमेंट है बार बार आपको अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है। आपने एक बार सब कुछ अपडेट कर दिया, उसके बाद में उस आईडी के आपके पासवर्ड मिल जाएंगे। उसके बाद में जब भी नई भर्ती आएगी वहाँ से आपको थोड़ा बहुत चेंज करिए और डायरेक्ट आप उस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। इसमें आपको बार बार फोटो अपलोड करने की ज़रूरत नहीं रहेगी या कोई भी जानकारियाँ बार बार आपको अपलोड करने की आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है इसमें। और इसके अलावा जो आपकी आईडी है उसको भी आप समय के अनुसार अपडेट करने की जो सुविधा है वो इसके अंतर्गत आपको प्रदान की जाएगी। तो ये है One Time Registration system। अब अपने बात करते हैं तो ये एक न्यूज़पेपर की कटिंग है जिसमें भी कहा गया है RPSC One Time Registration जनवरी से अध्यक्ष राठौड़ ने दिए कार्य में तेजी लाने के निर्देश। अब अपने बात करते हैं इसके फायदे क्या हो सकते हैं।
तो अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन के समय नाम की वर्तनी, लिंग, जन्म दिनांक व अन्य मूल विवरणों में जो त्रुटियां हो जाती है, इनकी जो गलतियां होने की जो संभावना है वो इससे कम हो जाएगी, क्योंकि आपको जानकारियां बार बार नहीं भरनी पड़ेगी। ये सबसे बड़ा फायदा रहता है, क्योंकि अभ्यर्थी का फॉर्म है वो गलत हो जाता है और गलत होने के बाद में या तो वो रिजेक्ट हो जाता है और जब भी उसको मौका मिलता है तो मौका उसको मिलता है, लेकिन उसका आधार ये रहता है कि आपको दोबारा से 300 या 400 रुपये शुल्क है इसके लिए जमा करवाना पड़ता है। तो ये मैं मानता हूँ कि सबसे जो बड़ा फायदा रहेगा उसमें ये रहने वाला है। त्रुटियों के कारण होने वाले वाद एवं परिवेदनाओं में कमी आ जाएगी। आवेदन के समय अभ्यर्थी को मूल दस्तावेज की जो बार बार आवश्यकता पड़ती है वो इसमें अब नहीं पड़ेगी। फिर अपने बात करें आवेदन को पूरा भरकर सबमिट करने में लगने वाले समय में भी कमी आएगी, यानी कि आपको सारे डॉक्यूमेंट अपलोड दोबारा से नहीं करने पड़ेंगे, आपको थोड़ा बहुत चेंज करना है भर्ती के अकॉर्डिंग और उसमें जल्दी से आप फार्म को सबमिट कर सकते हो। दूर दराज के क्षेत्रों में निवासरत अभ्यर्थियों को आवेदन में सहूलियत मिलेगी, यानी कि कोई दूर ग्रामीण इलाकों में रह रहा है फिर आप उसको बाजार जाना पड़ेगा, वहाँ से वो ई मित्रा के माध्यम से फॉर्म भरवाता है, तो इसमें बहुत ही सहूलियत प्रदान आपको हो जाएगी। त्रुटि सुधार के लिए होने वाले अभ्यर्थियों के व्यय में कमी, इस पे अपने चर्चा कर चुके हैं, क्योंकि त्रुटि के बाद में जब संशोधन का मौका दिया जाता है तो आपको तीन सौ रुपये शुल्क के रूप में जमा करवाने पड़ते हैं, तो ये सबसे बड़ा फायदा इसमें रहेगा। राज्य सरकार की मंशा अनुसार प्रक्रिया समयबद्ध पूर्ण हो सकेगी, यानी कि आपको फार्म भरने में लगभग एक डेढ़ महीना लग जाता है, तो उसमें भी कमी आएगी और फॉर्म जल्दी से भरवाए जा सकेंगे और पेपर भी हो सकता है इससे जल्दी हो जाए, तो हो सकता है कुछ ना कुछ इसमें अवश्य रूप से इससे सुधार होने वाला। अभ्यर्थियों का सबसे जो बड़ा फायदा है वो ये होगा कि आवेदन में त्रुटियां कम हो जाएगी और उसका जो आवश्यक जो अनावश्यक जो चार्ज लगेगा संशोधन में वो सबसे कम आपका होने वाला है। तो ये थी इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियां। उम्मीद करता हूँ हमारे द्वारा जो भी जानकारियां दी गई आपको अच्छे से समझ आई होगी। जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं, क्या इसका भविष्य में फायदा होने वाला है हमें अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, अधिक से अधिक शेयर कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल chiniya classes को सब्सक्राइब कर लें, घंटी अवश्य दबा दें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी जानकारियां हमारे चैनल के माध्यम से समय समय पर मिलती रहे। तो मिलेंगे नई वीडियो में जानकारी के साथ, तब तक धन्यवाद।